नमस्कारम सद्गुरू कल प्रधान मंत्री ने घोशना की कि जहां चंद्रयान तीन उत्रा है उस जगा का नाम शिवशक्ती रखा जाएगा लेकिन चंद्रमा, अंतरिक्ष और पृत्वी पूरी मान आता के हैं तो क्या ये ठीक है कि चंद्रमा पर किसी स्थान का नाम किसी विशेश संस्कृती के देवी या देवता के नाम पर रखा जाए Thank you सीदे सीदे भारती राजनीती में Apollo, Luna, Saturn, Mercury, Neptune Venus ये सब क्या है ये सब ही युनानी देवी देवता है क्या इसका मतलब है कि ग्रहों का सिस्टम युनानियों का है कम से कम हमने वहाँ लैंड तो किया तो मैं बड़ा प्रभावित हूँ कि आज कल राजनीतिक नेत्रित्व में इस तर का ग्यान संभव है लेकिन सबसे पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि शिव शक्ती किसी देवी और देवता के नाम नहीं है हम दो मूल भूत शक्तियों की बात कर रहे हैं घड़ी की दिशा में, घड़ी की विपरीत दिशा में पुरशगुन, स्त्रीगुन देखिए दूसरी संस्कृतियों में वो इसे यन और यांग कह सकते हैं और कितनी सारी दूसरी चीज़ें भी सूर्य और चंद्रमा, हीड़ा और पिंगला विज्ञान और आध्यात्म विज्ञान दोनों के कई सारे पहलू हैं जिस पर हम चर्चा कर सकते हैं लेकिन वो महतु पूर्ण बात जो आपको समझने की जरूरत है वो ये कि इस स्रिष्टी में सभी भौतिक अभी व्यक्तियां दो दुरूओं के बीच खटित होती हैं इसमें संद्य की कोई गुंजाइशी नहीं है ये चीज उस उस सभ्यता से नहीं आई है जिसे हम भारत कहते हैं हलांकि ये पहली सभ्यता है जिसने इसके बारे में बात की है लेकिन आज आधनिक विज्ञान ने इसे बिना किसी शक के स्थापित कर दिया है कि हर वो चीज जो भौतिक है वो किसी न किसी तरह से घूम रही है ये आपने आप ही परिक्रमा कर रही है घूम रही है तो इन परिक्रमाओं में आगर आप देखें सिर्फ दो ही तरीके हैं कि कैसे सब कुछ घूम सकता है clockwise या anti-clockwise लोग इसे उपर और नीचे कहते हैं लेकिन सिर्फ दो ही तरीके हैं ये हजारों अलग-अलग तरीकों से नहीं घूम सकती है ये सिर्फ दो तरीकों से घूम सकती है इन दोनों को हम शिव शक्ति कहते हैं और ये बात शांदार है कि उस थान को उनके अपने ही नामों से पुकारने के बजाए जैसे कि उन्होंने अतीत में किया है हम इसे सही शब्दों से पुकार रहे हैं जो कि पूरे ब्रह्म हंट के लिए माइनी रखेगा अपने बीतर अनभाव करना ही योग का बुनियादी पहलू है इडा पिंगला हठ ये महत्वपून है कि आधनिक विज्ञान के बदालत दुनिया भर में इंसान की समझ अब दुनिया के इस हिस्से की सब्विता के गहराई से स्थापित पहलूओं को पहचान रही है आधनिक विज्ञान धीरे धीरे टुकडों टुकडों में छोटे छोटे टुकडों में एक एक करके धीरे धीरे इसके हर उस पहलू को प्रमानिकता दे रहा है जो हजारों साल पहले बता दिया गया था ये चीजें कई शताब्दियों पहले स्थापित कर दी गई थी अगर आपको यह नप पता हो तो करीब 2700 से 3000 साल पहले ही इस सब्विता में इस ग्रह के अध्यन को कहा जाता था भूगोल जिसका मतलब है एक गोल ग्रह ज़़ दुनिया में हर कोई बहस कर रहा था कि ये चप्टी है या गोल यहां ये अच्छे से स्थापित था ऐसी प्राचीन आकृतियां और तस्वीरें है जहां ये दिखाया गया है कि प्रिथ्वी ग्रह एक गोल गेंद यानि ग्लोब कच्छे की पीठ पर रखा है और सूरज के चारों और गोम रहा है जहां बाकी की दुनिया दुनिया के शास्त्र, दुनिया के धर्म, दुनिया की संस्कृतियां और दुनिया के अग्यान्ता ये कहती जा रही थी कि पृत्वी ब्रह्मान का केंद्र है यहां बहुत स्पष्ट रूप से हमने दर्शाया है कि पृत्वी सूर्य के चारों और गोम रही है और कच्छुए की पीठ क्यों? क्योंकि कच्छुआ अपने आप अपनी गती नहीं बढ़ा सकता ये एक नियमित गती से चल रहा है इसलिए ग्रह तेज या धीमानी हो रहा है ये एक नियमित गती से चल रहा है इसलिए हमारा जीवन संतुलित है मैं आपको ऐसी बहुत सारी चीज़ें बता सकता हूँ, लेकिन हम इसे यहीं छोड़ते हैं लेकिन ये वाकई अद्भुत है कि चंदरमा पर एक जगा है हम उस जगा को देख नहीं सकते, ये दक्षणी छोड़ पर है चंदरमा पर एक स्थान है, जो शिव शक्ती है तो, अब क्योंकि मैंने अपने हाथों को जोड़ा है और इस सद्गुरू शिव शक्ती को प्रणाम कर रहे हैं क्या वो लिंग भैरवी है? मैं आस्तित्विकी सच्चाई के सामने नत्मस तक हूँ क्योंकि यही वो कमभख्त चीज है, जो हमारे जीवन में माईने रखती है इसकी सच्चाई क्या है? हर चीज की सच्चाई क्या है? सिर्फ यही तो माईने रखता है वो सब कुछ जो आप अपने दिमाग में बनाते हैं, उसका कोई मतलब नहीं है वो आपके साथ ही मर जाता है यह आपको मार डालता है अगर आपने अपनी अज्ञानता को जल्दी ही नहीं मारा तो यह आपको कई तरीकों से मारती है यह कम से कम यह आपके साथ मर जाती है जो सत्य है, वो जीवित रहता है चाहे हम मौजूद हों या हम मौजूद नहूँ तो जिसे हम शिवशक्ति कहते हैं हम लोग इसे ए भी बुलाएं हम धर्म निर्पेक्ष बनकर इसे ए भी क्यों नहीं बुला सकते आप चाहें तो बुला सकते हलो अगर आप चाहें तो आप इसे ए भी कह सकते अगर यही आपकी पसंद है लेकिन मानव जीवन केवल तथ्यात्मक सत्य पर नहीं चल सकता है मानव जीवन को कलात्मक समझ की जरूरत है हलो केवल तथ्यात्मक सच्चाई पर आप होते कौन हैं आप किस लायक हैं मैं पूछ रहा हूँ ये कलात्मक समझ है कि आप कैसे बैठते हैं, कैसा महसूस करते हैं, कैसे बोलते हैं, आप क्या करते हैं, ये आपके कलात्मक समझ है जो माइने रखती है, आपके सच्चाई क्या है, आप बस एक अधना सा जीवन है जो उगता है और नश्ठ हो जाता है, यही एकलौती जीवन क सच्चा ही है आप जो कई सारी चीज़े हैं उसकी कलात्मक्ता यही छोटी-छोटी चीज़े हैं जो माइने रखती हैं तो आप इसे ए भी कह सकते हैं तब कोई पूछेगा इंगलिश भाशा में क्यों हम इसे आखियों नहीं बुला सकते मैं कह रहा हूँ यह एक मुर्खता प मुझे आश्चर है कि यह चीज़ कहां से निकल कर आगे तो शिवशक्ति जितनी गहरी आपकी शिवशक्ति को लेकर समझ होगी उतना ही गहरा शिवशक्ति के साथ आपका सामझ जैसे भी होगा आप शिवशक्ति के साथ जितने ज़ादा तालमेल में होगे आपके शरीर के ये दो आवर्तन यानि क्लॉकवाइस और अंटी क्लॉकवाइस यानि सिस्टम के अंदर के इडा पिंगला जितना ज़ादा इन दोनों में संतुलन होगा आप उतने ही ज़ादा विवेकशील बन हम यहां बोध के बारे में क्यों बात कर रहे हैं चंद्रमा और बोध बहुत जुड़े हुए हैं चंद्रमा और हमारा जन्म बहुत जुड़ा हुआ है शिव को या आदियोगी को क्यों चंद्रमा के साथ दिखाया गया है वे सौम शेकर क्यों है और कमाल की बात है कि इसरो के अध्यक्ष सुमनाथ है मैं उनसे बात कर रहा था और मैंने कहा आपके माता पिता ने आपका नाम इतना सटिक कैसे रख दिया और उन्होंने कहा सत्गुरु ये तो भगवान शिव का नाम है ये मैं नहीं हूँ ये होती है विनम्रता ज्ञान के साथ लोग अभिमानी हो जाते हैं लेकिन ये उन लोगों का एक ग्रूप है जिनसे मैं पिछले कुछ समय से बातचीत करता आ रहा हूँ अगर आपको सच में एक वातावरन देखना है मैं इसे आध्यात्मिक प्रक्रिया नहीं कहूंगा लेकिन आध्यात्मिक रूप से विकसित होने के लिए जिस वातावरन की आवशक्ता होती है अगर आपको उसे देखना है हो सकता है कि लोगों को लगे कि मैं इसरो की हालिया सफलता के चलते इसे बहुत ज़्यादा खींच रहा हूँ लेकिन मेरा यकीन मानिया आप वहाँ जाईए और देखिए आप देखेंगे वहाँ का माहौल हमारे जैसा है कोई हैं जिसे मैं करीब से जानता हूँ वह वहाँ गये और मुझे बताया सद्गुरू ये सभी वैग्यानिक और वहाँ काम करने वाले सारे लोग वो ईशा के सादकों की तरह काम कर रहे हैं ईशा वॉलिंटिर्स की तरह मैंने का हाँ मैंने भी ऐसा महसूस किया उन्होंने वातावरन बनाया है उन्हें बस थोड़ी सी आग की जरूरत है और वहाँ पहुच जाएंगे क्योंकि अगर कुछ भी होना है तो आपको माहौल चाहिए होता है आपको वातावरन की जरूरत होती है इस ग्रैपर चीजें हो रही है क्योंकि यहाँ वातावरन है चंद्रमा पर जादा कुछ नहीं हो रहा है क्योंकि वहाँ कोई वातावरन नहीं है आप इसे समझेगा यहाँ एक अच्छा वातावरन है जिसने आपको धाम के रखा है जैसे आपको अपनी मा के गर्ब में रखा गया था आज भी धर्ती मा ने आपको अपने गर्ब में धारण किया हुआ है ये दबाव, ये ओक्सिजन का लेवल, विभिन गैसों का लेवल ये सब आपको इस जगा पर रहने के लिए बहुत जरूरी है अगर दबाव बढ़ जाए, आप कोचल जाएंगे अगर ये कम हो जाए, आप सांस नहीं ले सकते, आप बिखर जाएंगे ये एक तत्थ है, अभी आप जो यहां बैठे हैं तो आपको थाम के रखा गया है और कितनी शिकायते हैं हलो, कितनी सारी शिकायते हैं विश्वास नहीं होता, अब शिवशक्ती ये बहुत महत्वपून है, क्यूंकि एक तरह से ये शिवशक्ती का मिलन भी है क्यूंकि मानव जीवन पर चंद्रमा का प्रभाव बिलकुल सीधा है अगर आप चक्रों को देखें शारेरिक या जैविक चक्रों को देखें जो हमारी माताओं के शरीर में हो रहे हैं हम सिर्फ उन्हीं चक्रों की वज़ए से पैदा हुए हैं और किसी वज़ए से नहीं है लो सिर्फ इसी वज़ए से और ये 27.3 या 4 दिन जिन में चंद्रमा अपना एक चक्र पूरा करता है और ये मानव शरीर विज्ञान एक ही गती से चलते हैं यही कारण है कि आदियोगी ने बहुत पहले कहा था कि मनुष्य शारेरिक रूप से क्रमिक विकास के शिखर पर पहुँच गया है यहां से आगे वो शारेरिक रूप से विकास नहीं कर सकते वो केवल चेतना के स्तर पर विकसित हो सकते हैं वो शारेरिक रूप से विकसित नहीं हो सकते यानि कि आपके सींग नहीं उगने वाले या आपको वो सब नहीं मिलेगा जो आप सोच रहें कि आपको मिलना चाहिए क्यूंकि जैविक विकास इस ग्रह पर अपने चरम पर आ गया है लेकिन अगर आप दूसरे ग्रह पर जा कर रहें तो हमें नहीं पता है शरीर का क्या होगा ये बढ़ सकता है, ये कम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है या ये वहां जीवित रहने के लायक ही ना हो, हम नहीं जानते लेकिन ये शरीर इस ग्रह पर पैदा हुआ था और यहीं की सामगरी से पैदा हुआ था जब हम सामगरी कहते हैं, तो ये सिर्फ पृत्वी नहीं है, भाप, पानी, गैसें, सब कुछ इसमें शामिल है, इसको बनाने में ये सब कुछ शामिल है, तो इस ग्रह पर ये शिखर पर पहुँच गया है, तो कई माइनों में चंद्रमा यही दर्शाता है, यही कारण है कि वो सोम शेखर हैं या सोमनाथ हैं, और बोध के मामले में, और विकास के शिखर पर पहुंचने के मामले में, ये एक महत्वपून पहचान है, और उस थान पर, या स्पॉट पर, जहां ये लूनार या चंद्रयान तीन उत्रह है, वो शिवशक्ती है, मुझे लगता है कि य बहुत ही गहरी समझ की बात है और मैं एक बार फिर ये कहना चाहूंगा ये असाधारण है कि राजनेतिक नेत्रतु जागरुकता के इस तर परूचा उठ रहा है